चीन, जो चीन है, इसकी गिनती दुनिया के सबसे शक्तिशाली राष्ट्रों में से एक होती है। और साथ साथ में चीन की गिनती आसपास के देशों पर अधिकरण की भी है। चीन क्या करता है, अपने आसपास के जितने भी राष्ट्र होते हैं ना, उसको अपने में मिलाना चाहता है। ये चीन की एक सबसे बड़ी नीति है। चीन जो है 1972 में अमेरिका के साथ चीन ने अपना एकांतवास समाप्त कर दिया था। पहले चीन ने एक नीति अपना रखी थी कि अपने देश में ही बनाएँगे, अपने देश में ही उपयोग करेंगे। उस समय तक ना चीन की आर्थिक स्थिति काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी। 1972 में हेनरी किसिंजर, जो अमेरिका के विदेश मंत्री थे, वो चीन से हो, चीन होते हुए पाकिस्तान गए थे। तो उस समय अमेरिका के साथ इसके संबंध अच्छे हो गए थे। 1973 में जो चीन के प्रमुख थे चाओ एन लाई, उन्होंने चार प्रस्ताव लाए थे आधुनिकीकरण के लिए, जिसमें उन्होंने लाया चाओ एन लाई ने कृषि, उद्योग, सेवा, विज्ञान और प्रौद्योगिकी। ये चार प्रस्ताव लाए कि भाई इससे हम अपने देश को आगे बढ़ाएँगे। 1978 में, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, चीन के दूसरे प्रमुख, ये भी चीन के प्रमुख थे, देंग सियांग पेंग, इन लोग इन्होंने एक नीति अपनाई, खुले द्वार की नीति। खुले द्वार की नीति का मतलब क्या होता है कि आप विश्व के किसी भी राष्ट्र के साथ उसका वेलकम कर सकते हो, आओ हमारी कंट्री में आप इन्वेस्ट करो, हमारी कंट्री में आप इन्वेस्ट करो, उद्योग धंधे स्थापित करो। तो देंग सियांग पेंग ने यह नीति अपनाई। 1982 में चीन ने खेती को निजीकरण कर दिया कि भाई आप प्राइवेट कर सकते हो आप खेती, कोई दिक्कत नहीं है। फिर 1998 में चीन ने उद्योगों का भी निजीकरण किया। 2001 में चीन डब्ल्यूटीओ का सदस्य बना भारत से बाद में। क्षेत्रफल में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा देश है और जनसंख्या में प्रथम स्थान पर है। ये तो है चीन के बारे में। और साथ साथ सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है। पूरी दुनिया में कोरोना काल में सबसे आगे अगर किसी देश की अर्थव्यवस्था फैली थी तो चीन की फैली थी। सबसे तेज़ी से अर्थव्यवस्था विकसित हुई है इसकी चीन की। साथ साथ में चीन जो है पूरी दुनिया को सबसे सस्ता श्रम उपलब्ध करवाता है, ठीक है। इसलिए कई सारी जो कंपनियां हैं ना, उन्होंने अपना मुख्यालय जो है चीन में ही खोल रखा है। क्यों? क्योंकि सस्ता श्रम उपलब्ध करवाता है। अब वही पॉलिसी आज की डेट में भारत भी अपना रहा है कि हम अपने देश में कई सारी फॉरेन कंपनी को वेलकम करेंगे, आओ हमारे देश में प्लांट लगाओ। जैसे अभी बात चल रही है एप्पल का खोलेगा इंडिया, ठीक है ना। कई सारी कंपनियां को इन्विटेशन दे रहा है कि आप आओ, और कई सारी कंपनियां आप क्या कर रही है, चीन से पलायन करके इंडिया की तरफ आ रही है। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि चीन अभी बहुत आगे है। हमारे इंडिया में भी चाइना की बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है। पेटीएम, बायजूस, इन सारी कंपनियों में चाइना का खूब ज़्यादा शेयर लगा हुआ है।
चीन चीन में जो आर्थिक सुधार हुए थे उसके काफ़ी ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव भी पड़े। सबसे बड़ा नकारात्मक प्रभाव ये है कि आर्थिक विकास का लाभ सभी लोगों तक नहीं पहुंचा। दूसरा सबसे बड़ा नुकसान क्या है चीन में? चीन में भ्रष्टाचार काफ़ी ज़्यादा अधिक बढ़ गया। चीन के गांव और जो तटीय शहर है ना, जो समुद्र के आसपास के इलाके हैं, उनका उतना विकास नहीं हुआ है। उनकी आय के बीच में ना ज़मीन आसमान का अंतर है। उन्हें इतनी ज़्यादा मूलभूत आवश्यकताएं भी पूरी नहीं की जाती उनकी। महिलाओं के रोजगार रोजगार में वृद्धि नहीं हुई है और महिलाओं के काम करने के जो तरीके हैं या क्षेत्र है वो संतोषजनक नहीं है। चीन में रोजगार के कारण रोजगार में वृद्धि तो हुई, साथ साथ में पर्यावरण काफ़ी ज़्यादा दूषित हो गया चीन का। चीन में पर्यावरण पर भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा है। और आपको पता है चीन जो है एक संश्लेषित, चीन अभी आज की डेट में एक संश्लेषित सूर्य बनाने का काम कर रहा है। इससे भी पर्यावरण को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंच सकता है। इसके अलावा चीन चीन जो है उसने पूंजीवादी तरीका अपनाया और वहाँ पर बेरोजगारी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई। तो हम ये देखते हैं कि चीन जो है उसने आर्थिक विकास तो किया, आर्थिक विकास के साथ साथ चीन में कुछ कमियां भी हैं। चीन में आपको अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है। हमारे इंडिया में ना आप सरकार को ऐसी तैसी कर दो, सरकार को गाली दे दो, सरकार की आलोचना कर दो, चीन में करोगे आपको सीधे जेल में, या मर भी जाओगे पता भी नहीं चलेगा किसी को। अब आप एक डेटा है कि हर चीन का जितना भी नागरिक है ना, चीन के अगर दस नागरिक विदेश पढ़ने गए तो सात चीन चीन छोड़ के विदेश में ही रह जाते हैं। ये एक गवर्नमेंट का डेटा है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कि चीन का जितने भी इंसान हैं वो अगर चीन छोड़ के चले जाते हैं ना पढ़ने के लिए, तो सात व्यक्ति चीन आते ही नहीं, तीन परसेंट ही आते, तीस परसेंट ही आते हैं, बाकी वहीं रह जाते हैं। ठीक है, सबसे बड़ा कारण क्या है कि चीन के लोगों को उतनी स्वतंत्रता ही नहीं है, चीन के लोगों को उतनी स्वतंत्रता नहीं है। क्लियर? भारत शक्ति का एक नया केंद्र माना जाता है और भारत शक्ति का नया केंद्र बहुत सारे कारणों से माना जाता है। एक सबसे बड़ा कारण माना जाता है विश्व का सबसे ज़्यादा सफल देश है, लोकतांत्रिक देश है, सबसे बड़ा। चीन आबादी में सबसे बड़ा है, लेकिन लोकतांत्रिक सबसे बड़ा देश भारत माना जाता है। विश्व का सबसे ज़्यादा युवा आबादी वाला राष्ट्र है, जिसके कारण भारत में वर्कफोर्स काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, युवा कार्यबल काफ़ी अधिक है। तीसरा है क्षेत्रफल के हिसाब से दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश है। भारत विश्व के कई सारे महत्वपूर्ण संगठन संगठनों का सदस्य है, जैसे एससीओ ले लो, सार्क ले लो, ब्रिक्स ले लो, गुटनिरपेक्ष आंदोलन ले लो, जैसे संगठनों का एक महत्वपूर्ण सदस्य है। भारत पूरी दुनिया को सहयोग और मार्गदर्शन करता है। आपने देखा होगा कोरोना के टाइम में भी भारत ने विश्व के लगभग सभी देशों को हाइड्रोक्लोरिन की गोलियाँ दी, कई सारे जो डॉक्टरी उपकरण है ना वो मदद दी। अभी श्रीलंका में संकट आया हुआ है, श्रीलंका की अर्थव्यवस्था खराब थी, तो भारत ने क्या करा, श्रीलंका ने श्रीलंका को भी आर्थिक मदद भेजी, अफगानिस्तान को वैक्सीन भेजी, बांग्लादेश देश को वैक्सीन भेजी, यहाँ तक कि पाकिस्तान को भी वैक्सीन भेजी। कई सारी वैक्सीन भारत ने इन देशों को भी दी है, जिससे ये पता चलता है कि भारत जो है केवल लेने वाला देश नहीं है, आज की डेट में विश्व को देने वाला देश है। हम कई सारे अभी वर्तमान समय में अमेरिका ने अपनी संस्कृति को बढ़ाने के लिए, भारत ने अमेरिका में अपनी संस्कृति को बढ़ाने के लिए अमेरिका को 8 लाख डॉलर की मदद भेजी है कि वहाँ पर हिंदी का प्रसार किया जाए, वहाँ के भारतीय नागरिकों को और अमेरिकी नागरिकों को। इसके साथ साथ भारत जो है सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य, स्थायी सदस्यता का एक सबसे प्रबल दावेदार माना जाता है। ये सारी चीज़ों के कारण एक प्रबल दावेदार माना जाता है। साथ ही साथ भारत एक परमाणु संपन्न देश है और खुशी की बात तो ये भी है, पहले भारत परमाणु आयातक देश था, आज की डेट में भारत परमाणु निर्यातक देश है। भारत अब कई सारे देशों को परमाणु बेचता भी है ब्रह्मोस मिसाइल बना के, जैसे फिलीपींस को बेच दिया, करार किया, Philippines, Vietnam, Indonesia, Malaysia, कई सारे राष्ट्र अब भारत से परमाणु खरीद रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों के आधार पर भारत विश्व का एक काफ़ी शक्तिशाली राष्ट्र माना जाता है और शक्ति का एक नया केंद्र भी माना जाता है हर तरह से, चाहे वो कारण सांस्कृतिक हो, आर्थिक हो या राजनीतिक हो। इसके अलावा जो भारतीय हैं वो संसार के लगभग हर देश में पहुँचे हुए हैं। हर देश के विकास में कुछ ना कुछ भारतीयों का योगदान जरूर रहा है। नासा का विकास में जितने नासा में इंजीनियर हैं ना, इंजीनियर हो गए, जो भी वैज्ञानिक वगैरह हो गए, वो अगर इंडिया में आ जाए तो इंडिया काफ़ी आगे हो जाएगा, लेकिन इंडिया में कदर नहीं की जाती। इसके अलावा सॉफ्टवेयर कंपनियों का हब भारत को माना जाता है। विश्व की जो सॉफ्टवेयर कंपनियां बड़ी बड़ी, माइक्रोसॉफ्ट ले लो, चाहे मास्टर कार्ड ले लो, आईबीएम ले लो, एप्पल ले लो, इन सारे, ट्विटर भी ले लो, इन सबके जो प्रमुख हैं वो भारतीय ही हैं। तो इस आधार पर भारत को एक महाशक्ति माना जाता है। लेकिन महाशक्ति के साथ साथ कुछ चुनौतियाँ भी है भारत की, जो मैं आपको इसी वीडियो में बता सकता हूँ। एक ज़्यादा आबादी होने के साथ साथ संसाधनों की कमी पड़ती है। किसी भी देश में अगर ज़्यादा आबादी होगी तो संसाधनों की कमी पड़ती है। दूसरा, भारत में भ्रष्टाचार काफ़ी ज़्यादा है, भ्रष्टाचार काफ़ी ज़्यादा है। तीसरा, जो भारत के विकास के सबसे बड़ा रोड़ा है जो भारत के विकास में, वो है अशिक्षा, बेरोजगारी आज अशिक्षा, बेरोजगारी, जातिवाद और अलगाव की मांग, ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा, बड़ी समस्या है भारत के विकास के लिए। क्यों? भारत ऐसे राष्ट्र में भी कई बार अलगाव की मांग, अलगाववादी मांगें उठती हैं। कई बार जो है राजनीतिक पार्टियां जो है वो राष्ट्रीय एकता पर ध्यान नहीं देती हैं। अब देखो, कभी-कभी आप एक चीज़ याद रखना, मल्टी पार्टी सिस्टम जो है वो भारत में अपनाया जाता है, बहुदलीय व्यवस्था। बहुदलीय व्यवस्था से ना कभी-कभी देश की एकता को भी बहुत बड़ा खतरा होता है। सरकार में अस्थिर, अस्थिरता आ जाती है। क्यों? क्योंकि वो इसमें चुनावों में खर्चा ज़्यादा होता है और जातिवाद को बढ़ावा मिलता है। ठीक है, तो बच्चों हमारी, हमारा ये जो चैप्टर है शक्ति का नया केंद्र, ये समाप्त होता है। नेक्स्ट क्लास में हम नई वीडियो के साथ मिलेंगे। आशा करता हूँ आपको ये चैप्टर समझ में आया है। समझ में आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Avinash Edu hub.